आखिर में 12,460 शिक्षक भर्ती में 17 और 18 फरवरी को क्या हुआ विस्तार से जानेंगे। हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं your new direction YouTube channel. सबसे पहले इस वीडियो को लाइक और शेयर कर लें और इस भर्ती की हर एक अपडेट के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को ज़रूर दबा लें। जैसा कि सबसे पहले 17 फरवरी 2022 को केस लिस्ट हुआ, उसका नंबर भी आया, डेली कॉल लिस्ट में तीन नंबर पर केस लगा था, नंबर भी आया, लेकिन नंबर आने पर कोर्ट के पास समय बहुत ही कम बचा था। एजी साहब सुनवाई प्रारंभ करने जा रहे थे, लेकिन वहाँ पर जज महोदय ने कहा कि आज सुनवाई पूर्ण नहीं हो पाएगी। तो ऐसी स्थिति में एजी साहब ने कहा कि अगली तारीख लगा दी, तो उन्होंने कहा कि सोमवार की तारीख लगाई जाए। उन्होंने कहा कि अगली जो तारीख है वो यहाँ पर हम फिक्स कर देते हैं। तो अगली तारीख उन्होंने फिक्स कर दी एक तरीके से 18 तारीख की, कहा कि लंच के बाद केस सुनेंगे, लेकिन जो ऑर्डर आया था उसमें कहीं भी फिक्स ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन ऐसा कहा गया था। चलिए 18 तारीख भी आ गई। 18 तारीख को जैसे ही दो बजकर पैंतीस मिनट हुए तो लगभग जानकारी मिल गई थी कि एजी साहब कोर्ट में मौजूद थे। थोड़ी देर के लिए वो गए थे क्योंकि 6800 की सुनवाई भी थी, लेकिन वो लगभग चार बज के बीस मिनट तक कोर्ट नंबर दो में बैठे रहे। लेकिन कोर्ट नंबर दो में 303 का एक मामला था जो कि लगभग दो घंटे चला, जिस कारण से जज महोदय ने 12,460 का जो केस था उसे टेकअप ही नहीं होने दिया। तो ऐसी स्थिति में कुल मिलाकर देखा जाए तो न सत्रह को सुनवाई हुई न अठारह को सुनवाई। तो एक बार फिर से दो तारीख लगने के बाद भी कोर्ट की तरफ से ही सुनवाई नहीं हुई, जबकि पक्ष विपक्ष सरकारी सभी अधिवक्ता वहां पर मौजूद रहे। और 18 तारीख को फिर से यहाँ पर जब एजी साहब के माध्यम से कहा गया तो जज साहब ने, एजी साहब ने कहा कि सोमवार की तारीख लगाई जाए, लेकिन जज साहब ने एक बार फिर से मंगलवार की तारीख लगाई, यानी कि 22 फरवरी 2022 की। अब ये ना तो फिक्स है ना कंफर्म है, क्योंकि अभी मंगलवार की डेली कॉज लिस्ट जो है पूरी लिस्ट है वो आई नहीं है। वो लिस्ट आएगी तो उसमें डेली कॉज लिस्ट में किस नंबर पर केस लगा हुआ है, फ्रेश केस कितने हैं, ये सभी चीज़ें वहाँ पर निर्भर करेंगी कि अब 22 फरवरी 2022 को सुनवाई होगी या नहीं होगी। तो जैसे ही लिस्ट आएगी उसकी जानकारी हम आपको विस्तार से दे देंगे। उम्मीद है कि आज लिस्ट आ सकती है, नहीं तो फिर आपको मंडे को ही लिस्ट देखने को मिलेगी। ठीक है, वैसे आज उम्मीद है कि आपको देर शाम तक लिस्ट देखने को मिल जाएगी। तो ये इसमें चल रहा है। कुल मिलाकर एक सुनवाई का इंतज़ार है, जब तक पहली सुनवाई नहीं होगी तब तक कोई अंतिम निर्णय देखने को नहीं मिलने वाला है, क्योंकि सुनवाई होते ही जो सरकारी अधिवक्ता हैं एजी साहब, वो सुनवाई को शुरू करेंगे और वो क्या पक्ष रख रहे हैं, सरकार क्या चाहती है, ये तुरंत स्पष्ट हो जाएगा, क्योंकि सबसे पहले एजी साहब ही पक्ष रखने वाले हैं। तो उनके पक्ष रखते ही सभी चीज़ें एकदम बातें क्लियर हो जाएंगी कि भर्ती किस राह पर है और किस राह पर जाएगी, कब तक पूर्ण हो जाएगी, सब कुछ स्पष्ट हो जाएगा। तो हम इसकी अगली अपडेट आपको देंगे, उसके लिए आप चैनल के साथ जुड़ जाएं।